नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Cricket Junky के एक और नए वीडियो के अंदर। आज इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं साउथ अफ्रीका की टी ट्वेंटी प्रीमियर लीग के सातवें मैच के बारे में। ये वाला मैच होगा अपना Durban Super Giants और Joburg Super Kings के बारे में। ये वाला मैच खेला जाएगा हमारे किंग्समीड स्टेडियम के अंदर। आज इस वीडियो के अंदर दोनों टीम के बारे में बात करेंगे, दोनों टीम के बारे में डिटेल में देखेंगे, एनालाइज करेंगे, देखेंगे कौन सी टीम के अंदर जीतने के चांसेस ज़्यादा हैं, कौन सी टीम इस वाली लीग के अंदर कैसा परफॉर्म कर रही है। बिना टाइम गवाए चलिए शुरू करते हैं। तो देखो यार, एक काम करते हैं, दोनों टीम के बारे में जानने से पहले एक नजर डालते हैं पॉइंट टेबल पर, देखते हैं दोनों टीम पॉइंट टेबल पर कैसा परफॉर्म करती है, जिससे हमें ओवरऑल आइडिया पता लगेगा कि आगे आने वाली गेम के अंदर दोनों टीम कैसा परफॉर्म कर सकती है। तो पॉइंट टेबल हमारी कुछ इस प्रकार है, जहां पर हमारी Durban Super Giants top पर बैठी है। यहाँ पर इन्होंने अभी तक टोटल दो गेम खेले हैं, जिसके अंदर से दोनों के दोनों जीते हैं और आठ पॉइंट के साथ में वन पॉइंट टू सिक्स जीरो के नेट रन रेट के साथ ही टॉप पर बैठी है। बात करें जोबर्ग सुपर किंग के बारे में, तो जोबर्ग सुपर किंग यहाँ पर हमारे सेकंड लास्ट स्थान पर बैठी है, जहाँ पर इनके टोटल दो मैचेस हुए हैं, इसमें से ये एक हारे हैं और एक मैच इनका अबेंडन हुआ था बारिश के कारण, जहाँ पर सिर्फ दो पॉइंट है इनके पास और ये minus four point nine run rate के साथ में सेकंड लास्ट स्थान पर बैठी है। तो पॉइंट टेबल देख के हमें एक चीज तो क्लियर हो रही है कि अपने Durban Super Giants काफी बढ़िया है। इस वाली लीग के अंदर दो मैचेस हुए हैं, दोनों के दोनों बड़े तरीके से जीत गए, और वहीं पर अपनी दूसरी टीम जो है दो मैचेस हुए, एक हारे और एक अबेंडन हो गया। तो वह काम करते हैं, दोनों टीम के लास्ट मैचेस को देखते हैं, दोनों टीम के जो लास्ट मैचेस हुए थे उसके अंदर दोनों टीम ने कैसा परफॉर्म किया था। पहले हम लोग बात कर लेते हैं अपने Durban Super Giants के लास्ट मैच के बारे में। तो Durban Super Giants का जो लास्ट मैच हुआ था वो हुआ था अपनी सनराइजर्स ईस्टर्न केप के खिलाफ, जहां पर अपना Durban Super Giants पैंतीस रन के साथ में जीता था। यहाँ पर Durban Super Giants ने पहले बैटिंग कर यहाँ पर पहले Durban Super Giants को मिली थी बैटिंग। यहाँ पर Durban Super Giants ने बीस ओवर के अंदर बनाए दो सौ पच्चीस रन और जहां पर ये इनकी सिर्फ तीन विकेट ले पाए सामने वाली टीम, और जहां पर इनकी सिर्फ तीन ही विकेट गई थी सामने वाली टीम द्वारा। यहाँ पर देखें तो इनकी बैटिंग काफी अच्छी थी। देन उसके बाद सनराइजर्स ईस्टर्न केप ने भी करी बैटिंग, जहाँ पर बीस ओवर के अंदर एक सौ नब्बे रन बना पाए और यहाँ पर Durban Super Giants ने इनकी नौ विकेट ले ली। तो यहाँ पर देखें तो बैटिंग तो इनकी स्ट्रॉन्ग है ही, साथ ही साथ बॉलिंग भी इनकी काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। अगर हम बात करें स्कोर कार्ड के बारे में डिटेल में, तो यहाँ पर अपने मैथ्यू ने बनाए थे तैंतालीस रन और क्विंटन डी कॉक ने बनाए थे तेईस रन। इस वाले गेम के मैन ऑफ the match थे हमारे जे जे स्मट्स, इन्होंने यार अड़तीस बॉलों के अंदर पचहत्तर रन बनाए। यहाँ पर उन्होंने सात छक्के और चार चौके जड़े। देन हमारे यहाँ निकोलस पूरन और हेनरिच क्लासेन, इन्होंने साठ और तीन रन बनाए। तो पर हम देखें तो यार अपनी जो ओपनिंग थी काफी अच्छी थी, ओपनिंग के अंदर अच्छा खासा स्कोर बना। देन मिडल ओवर के अंदर जो हमारे खिलाड़ी हैं इन्होंने तो यार काफी अच्छे छक्के जड़ दिए सामने वाली टीम के, सामने वाली टीम के छक्के छुड़ा दिए और ओपनिंग और मिडल ओवर उनकी धुआंधार थी, जिस कारण इन्होंने सिर्फ इन्हीं पांच खिलाड़ियों ने दो सौ पच्चीस का टारगेट आराम से सामने वाली टीम को दे दिया। सामने वाली टीम ये वाला रन चेज नहीं कर पाई, जिस कारण वो हार गई। वहीं पर बात करें सामने वाली टीम ने इनके कौन कौन से विकेट्स लिए, तो डैनियल वॉरेल ने दो विकेट लिए थे, मार्को जेनसन ने एक विकेट ली थी। बात करें देन सनराइजर्स ईस्टर्न केप के बारे में, तो सनराइजर्स ईस्टर्न केप की यहाँ पर इनकी जो ओपनिंग थी कुछ अच्छी खासी नहीं रही, जहाँ पर एडम रॉसिंगटन और जॉर्डन हैरम आए थे, नौ और तीन बना के आउट हो गए। फिर मिडिल ओवर के अंदर थोड़ी सी ठीक रन बने, पैंसठ, उनतीस और पचपन टेंशन सब द्वारा और एडम मार्कम द्वारा। यहाँ पर इनकी लोअर ऑर्डर की बैटिंग बिल्कुल नहीं चली, सात आठ एक चार इसी के आसपास सब आउट हो गए। बात करें अपनी डरबन के बारे में कौन से बंदे ने कितने विकेट्स ली, तो रीस टॉपली ने एक विकेट, रिचर्ड ग्लीसन ने दो विकेट, एक विकेट केशव महाराज हमारे कप्तान ने, डेन प्रेटोरियस ने दो विकेट और जे जे स्मट्स ने दो विकेट। यहाँ पर जे जे स्मट्स तो काफी बढ़िया बैटिंग के अंदर भी इन्होंने छक्के छुड़ा दिए, बॉलिंग के अंदर भी इन्होंने दो विकेट ली। तो पर हमारे अच्छे खासे खिलाड़ी हैं जे जे स्मट्स। तो गाइस ये तो था हमारा Durban Super Giants का लास्ट मैच जो कि सनराइजर्स ईस्टर्न केप के खिलाफ हुआ था। यहाँ पर वो पैंतीस रन के साथ में बड़े आसानी से जीते। यहाँ पर हमें एक चीज देखने को बड़ी अच्छी मिल रही है कि अपने Durban Super Giants की बैटिंग और बॉलिंग दोनों ही काफी टीम जो है वो अच्छी खासी स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रही है। हमारे जे जे स्मट्स एक ऐसे बैट्समैन है जो कि यार बैटिंग तो अच्छी कर ही रही है, साथ ही साथ बॉलिंग के अंदर ही सामने वाली टीम की दो विकेट ले ली थी। तो एक ऑलराउंडर काफी स्ट्रॉन्ग प्लेयर है हमारी Durban Super Giants के पास। तो कैसे तो था हमारा Durban Super Giants का लास्ट वाला मैच। अभी हम लोग बात कर लेते हैं जोबर्ग सुपर किंग के लास्ट वाले मैच के अंदर। देखते हैं लास्ट वाले मैच के अंदर उन्होंने कैसा परफॉर्म किया था। तो जोबर्ग सुपर किंग का जो लास्ट मैच हुआ था वो हुआ था अपनी एम आई केप टाउन के खिलाफ, जहां पर अपनी एम आई केप टाउन 98 रन के साथ में जीती थी, काफी बड़े मार्जिन के साथ में अपनी जोबर्ग सुपर किंग हारी थी। तो सबसे पहले करी अपनी एम आई केप ने बैटिंग। यहाँ पर उन्होंने बीस ओवर के अंदर दो सौ तैंतालीस रन पर जड़ दिए। तो पर देखे तो स्कोर तो काफी अच्छा दिया अपनी एम आई केप टाउन ने। Then हमारे जो अपने सुपर किंग्स थे ये इनकी पांच विकेट ले पाए। देखिए तो बॉलिंग इनकी ठीक ठाक ही थी। Then इनको करना था ये वाला रन चेज जो कि ये नहीं कर पाए। सत्रह ओवर पांच बॉलों के अंदर हमारी एम आई केप टाउन ने इनको एक सौ पैंतालीस रन पर ही ऑल आउट कर दिया और ये वाला मैच एक काफी बड़े मार्जिन अट्ठानवे रन के साथ में जीत लिया था। बात करें हम स्कोर कार्ड के बारे में तो एम आई केप टाउन की तरफ से आए थे रेसी वेंडर दुसेन और रायन रिकल्टन। राशि ने बनाए थे यार एक सौ चार रन पचास बॉलों के अंदर, काफी अच्छा स्कोर दिया इन्होंने। रायन ने भी ऑलमोस्ट अपनी सेंचुरी पूरी कर ली थी अट्ठानवे रन के साथ में। तो यहाँ पर देखें तो इनकी यार ओपनिंग खिलाड़ी इतने बढ़िया थे कि इन्होंने यार टोटल दो सौ प्लस का रन बना दिया। Then उसके बाद जो खिलाड़ी है इन्होंने पांच रन, डेविड ब्यूल ने, लियाम लिविंगस्टोन ने बारह रन, किरोल पेरोड ने नौ रन और सैम करन ने तीन रन आए। यहाँ पर देखिए उनके ओपनर खिलाड़ी बहुत ज्यादा बढ़िया निकले, इन्होंने यार सेंचुरी सेंचुरी बना के आराम से दो सौ तैंतालीस का रन आराम से बना लिया। जहां पर जोबर्ग सुपर किंग इनके सिर्फ पांच विकेट ले पाया, जहां पर नांदे बर्गर ने दो विकेट ली, लीजाम विलियमसन ली एक विकेट, एक विकेट ली रोमारी शेफर्ड और एक विकेट ली हमारे इमरान ताहिर ने। तो आप देखिए तो यार बॉलिंग तो इनकी ठीक ठाक थी, लेकिन बैटिंग के अंदर एक कमी खा गए। देखिए इनकी बैटिंग कैसी थी तो ओपनिंग के लिए आए थे हमारे कप्तान फाफ डु प्लेसिस और रीजा हेंड्रिक्स, दोनों ही यहाँ पर नहीं चले। फाफ डु प्लेसिस छह रन बना के आउट और रीजा हेंड्रिक्स जीरो पे आउट। Then Rohan Hermes आए नौ रन बना के आउट हो गए थे। Then Louis डिप्लॉय इन्होंने थोड़े ठीक थे रन बनाए, ऑलमोस्ट हाफ सेंचुरी बनाई अड़तालीस रन के साथ में। मोइन अली और डोनाल्ड फैराती ग्यारह और चौदह पे आउट हो गए। Then रोमारी शेफर्ड चौंतीस पे आउट हुए, लिजार्ड विलियम सात, नांदे बर्गर नौ, जहीर खान जीरो और इमरान ताहिर एक। यहाँ पर देखें तो इनके पास मिडल ओवर की बैटिंग थी जो कि ठीक सी रही, ओपनिंग इनकी नहीं चली और इनकी लोअर मिडल ऑर्डर की बैटिंग भी नहीं चली। जहाँ पर अगर बात करें इनकी कैसे कैसे विकेट ली तो जॉर्ज लिंडे ने ली थी दो विकेट, एक विकेट हेंड्रिक्स ने ली, एक विकेट ली हमारे कागिसो रबाडा, एक विकेट लिया हम लिविंगस्टोन, दो विकेट ऑली स्टोन और एक विकेट सैम करन ने। तो यहाँ पर हमें लास्ट वाला गेम देख के एक चीज़ क्लियर हो रही है कि अपनी इस वाली टीम की बैटिंग जो फॉर्म है वो काफ़ी ज़्यादा हल्की देखने को मिल रही है, जहाँ पर ओपनिंग बिल्कुल बेकार है और लोअर मिडल ऑर्डर भी बेकार है। सिर्फ मिडल ऑर्डर के खिलाड़ी हैं जो कि एक ठीक ठाक रन बना रहे हैं, लेकिन वो इतने अच्छे रन भी नहीं बना रहे कि वो अपनी जो ओपनिंग और लोअर ऑर्डर की बैटिंग है उसको कवर अप कर ले। बात करें इनकी बॉलिंग के बारे में तो बॉलिंग इनकी डिसेंट है, जहाँ पर उन्होंने सामने टीम की पाँच विकेट ले पाए थे। तो यहाँ पर देखें तो बॉलिंग इनकी ठीक ठाक है, लेकिन बैटिंग पर इनको बहुत ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा। तो दोनों टीम को देख के हमें एक चीज़ बहुत ज़्यादा क्लियर हो रही है कि दोनों टीम के अंदर जो अपनी परफॉर्मेंस है उसका एक काफ़ी ज़्यादा बड़ा गैप देखने को मिल रहा है। एक तरफ हमारी जो डरबन की टीम है वो बहुत ज़्यादा अच्छी है, जहां पर उसके पास जे जे स्मट्स और निकोलस पूरन जैसे एक अच्छे बैटर्स और ऑलराउंडर बॉलर हैं। जहां पर जे जे स्मट्स ने लास्ट वाले मैच के अंदर 75 रन के साथ साथ दो विकेट्स भी ली थी, तो एक अच्छे खासे ऑलराउंडर खिलाड़ी हमें देखने को मिल रहे हैं। तो अपन की बॉलिंग टीम जो है और जो बैटिंग टीम है दोनों ही काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, लेकिन हमारी जो अपनी जॉबर्ग सुपर किंग वाली टीम है यार इसकी जो बैटिंग है वो बिल्कुल बेकार है, ओपनिंग और लोअर मिडल ऑर्डर की बैटिंग बेकार है, साथ ही साथ इनकी बॉलिंग बस डिसेंट सी है, ऐसी बहुत ज़्यादा अच्छी भी नहीं है। तो हमें यहाँ पर हमें क्लियर देखने को मिल रहा है कौन सी टीम ज़्यादा अच्छी है। अब एक काम करते हैं, दोनों टीम की बात करते हैं प्लेइंग इलेवन के बारे में। पहले हम बात करते हैं Durban Super Giants की प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो यहाँ पर हमें देखने को मिलेंगे मैथ्यू ब्रेड्सकी और क्विंटन दे कोक, दोनों अच्छे खिलाड़ी हैं। Then जे जे स्मट्स हमें बिल्कुल ही जरूर देखने को खेलेंगे, लास्ट वाले मैच के अंदर बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दी थी। Then Nicholas Pooran और हेनरिच क्लासेन, ये यार काफी अच्छे प्लेयर हैं। Then आएंगे हमारे Wiaan Mulder, Keemo Paul, Dwaine Pretorius, Keshav Maharaj, Reece Topley और रिचर्ड ग्लीसन। ये हमारे प्लेइंग इलेवन इस वाले टीम के लिए। बात करें सामने वाली टीम जॉबर्ग के बारे में तो उसकी प्लेइंग इलेवन देख लेते हैं। जॉबर्ग की प्लेइंग इलेवन कुछ इस प्रकार है, हमारा Faf du Plessis, Reeza Hendricks, Roan Herman, Leeuw du Plooy, Moeen Ali, Donovan Ferreira, Romario Shepherd, Lizaad Williams, Nandre Burger और जाहिर खान और इमरान ताहिर। ये हमारी प्लेइंग इलेवन हमारी JoburgSuperKings के लिए। अभी हम बात कर लेते हैं हमारे पिच और स्टेडियम के बारे में। बात करें हम स्टेडियम के बारे में तो ये वाला मैच खेला जाने वाला है अपना किंग्समीड स्टेडियम के अंदर। बात करें इस वाले स्टेडियम की कैसी रहेगी हमारी पिच, तो ये वाली पिच हमारी बैटर्स को एक अच्छा खासा बेनिफिट देती है। बात करें इस वाले स्टेडियम के अंदर कितने मैचेस हुए हैं तो यहाँ पर टोटल सत्तर डोमेस्टिक टी ट्वेंटी मैचेस खेले गए हैं। यहाँ पर पहले बैटिंग करने वाली टीम थर्टी नाइन मैचेस जीती है, बाद में बैटिंग करने वाली टीम थर्टी वन मैचेस जीती है। बात करें एवरेज स्कोर के बारे में तो वो जाता है अराउंड वन फिफ्टी टू का। जो हाईएस्ट स्कोर हमारा बना है वो हमारे डरबन वाली टीम ने बनाया है, Durban Super Giants ने दो सौ सोलह रन का। लोएस्ट रन बनाया है हमारा डॉल्फिन्स ने फिफ्टी नाइन रन का। तो यहाँ पर हमारा स्टेडियम बैटिंग को एक अच्छी खासी प्रेफरेंस देता है। साथ ही साथ पहले बैटिंग करने वाली टीम भी इसमें ज़्यादा बार जीती है, तो टॉस जीत के पहले बैटिंग करने का डिसीजन बेटर हो सकता है।
बात करें हम वेदर के बारे में, यहाँ पर थोड़े बहुत बारिश के चांसेस हैं, तो यहाँ पर अपनी जो पिच है वो थोड़ी बहुत बॉलिंग को भी प्रेफरेंस दे सकती है। ऐसे तो बैटिंग के लिए अच्छा है स्टेडियम, लेकिन यहाँ पर बारिश होगी, इस कारण ह्यूमिडिटी रहेगी, पिच नम रहेगी, तो बॉलिंग को एक अच्छी खासी प्रेफरेंस मिलेगी, बॉलिंग को मदद मिल सकती है। तो हो सकता है जो भी टीम टॉस जीतती है वो शायद बॉलिंग करने का डिसीजन भी ले सकती है इस वाले मैच के अंदर। तो गाइस ये तो था हमारी दोनों टीम के बारे में आते हैं, पिच के बारे में आते हैं, स्टेडियम के बारे में आते हैं। अब बात करते हैं इस वाली टीम के अंदर कौन सी टीम जीतेगी। तो मैं साफ साफ देखने को मिल रहा है कि Durban Super Giants इस वाले गेम को बड़े ही आसानी से जीतेगी, क्योंकि Joburg Super Kings के दो मैचेस हुए, एक हारे हैं, एक अबैंडन हुआ है, और साथ ही साथ जो हारे थे यार काफी एक बड़े मार्जिन के साथ में हारे थे। तो यहाँ पर देखें तो उनकी जो बैटिंग टीम है, साथ ही साथ Joburg Super Kings की जो बैटिंग फॉर्म है काफी हल्की देखने को मिल रही है, ओपनिंग काफी हल्की है, लोअर मिडल ऑर्डर भी काफी हल्की, सिर्फ मिडल ऑर्डर खिलाड़ी है, लेकिन वो खिलाड़ी इतने अच्छे नहीं है कि वो अपनी जो ओपनर है और जो अपनी लोअर मिडल ऑर्डर की बैटिंग को संभाल सके। साथ ही साथ इनकी बॉलिंग भी बस जस्ट ओके ओके ही है। वहीं पर अपने Durban Super Giants top team है, साथ ही साथ बैटिंग और बॉलिंग दोनों के अंदर तगड़ा करती है। तो अपन हमें साफ साफ देखने को मिल रहा है कि अपने Durban Super Giants जो है काफी आसानी से इस वाले गेम को जीत सकती हैं। तो कैसे यही था आज इस वाले वीडियो के अंदर, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो लाइक मार देना, अगर हमारे चैनल पर नया SUBSCRIBE मार देना। मैं आपके लिए ऐसे बड़े बड़े नॉलेजेबल वीडियोस लाता रहता हूँ। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।